पुरातन काल से महिलाओं का साज श्रृंगार मेकअप करना एक बहुत ही करीबी रिश्ता है। फिर चाहे कोई भी मौसम हो या फिर कोई भी त्योहार, हर मेकअप की अपनी खास विशेषताएं होती है। शहर की ब्यूटिशियन मेघा कपूर इनके सलून में आए दिन महिलाएं अपने मनपसंद मेकअप करवाकर दिवाली का त्योहार बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मना रहे हैं। आइए डालते हैं एक नज़र खूबसूरती के चार चांद पर। भारत देश में अलग अलग जाति, धर्म, पंथ के लोग रहते हैं। हर राज्य की बोली भाषा और पहनावा भी अलग होता है। ठीक उसी प्रकार से महिलाओं का सजना संवरना होगा तो महिलाएं अलग अलग मेकअप करती रहती है। महिलाओं का खास श्रृंगार मेकअप ही होता है और अच्छा मेकअप करने के लिए अच्छे मेकअप आर्टिस्ट मास्टर ज़रूरी होते हैं। नागपुर शहर की ऐसी ही एक मेकअप मास्टर मेघा कपूर है, जो पिछले 25 वर्षों से देश के कई राज्यों में और राज्यों के शहरों में अब तक कई महिलाओं पर सुंदर सा मेकअप किया है। आज भी उनके सैलून में अच्छा मेकअप करने के लिए दूर दराज से महिलाएं आती है और अपना मनपसंद मेकअप करवाती है। हर सीजन में कौन सा मेकअप किया जाता है जिससे सुंदरता में निखार आता है और कैसे अपने आप को खुशहाल रख सकते हैं, इस बारे में मेघा कपूर ने जानकारी दी।
दर्शकों नमस्कार। इस समय में INBCN की टीम शहर के एक ऐसे सैलून में आई हुई है जहां पे सजने और संवरने का काम बखूबी के साथ एक शहर के ऐसे आर्टिस्ट मेघा कपूर हर रोज कर रही है, जिससे महिलाएं काफ़ी खुश है। इस समय में हम उन्हीं के सैलून में आए हुए हैं और उनसे ये जानना चाहेंगे कि सजने संवरने के लिए क्या क्या कामकाज किए जाते हैं और किस प्रकार से श्रृंगार होता है, क्योंकि महिलाओं को काफ़ी इस सैलून का आकर्षण जो है। तो आइए हम सीधा बात करते हैं। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि इस समय में मेघा कपूर जो मैम है वे श्रृंगार करते हुए एक दिखाई दे रही है। उनसे बात करें। मैम, ये बताइए मैम कि आज की इस भागदौड़ भरी जिंदगी में श्रृंगार करना कितना महत्वपूर्ण होता है?
श्रृंगार करना उतना ही महत्वपूर्ण होता है जितना कि गहना पहनना। और ये श्रृंगार अभी का नहीं है, ये पीढ़ी दर पीढ़ी ऋषि महाराज और मुनियों के समय से ये श्रृंगार का महत्व चला आ रहा है। और इस चीज़, ये कोई बुरी चीज़ नहीं है, ये बहुत ही एक बेहतरीन चीज़ है और ये इंसान को ज़िंदा रखती है, सबसे बड़ी बात, क्योंकि श्रृंगार के बिना हर चीज़ अधूरी है। तो जितना श्रृंगार महत्वपूर्ण है उतना ही अपना केयर भी महत्वपूर्ण है। जब आप अपनी स्किन का केयर बहुत अच्छे से करेंगे तो श्रृंगार ऐसे ही सुंदर लगेगा। सर,
मैम, जैसे कि देखते हैं कि दीपावली के दिन अक्सर लोग पटाखे फोड़ते हैं और वो जो स्क्रीन, उनकी जो स्किन है वो थोड़ी सी ऐसी मतलब काली गिर जाती है, तो ऐसे समय में महिलाओं ने किस प्रकार के प्रिकॉशन लेने चाहिए?
ना, फटाके फोड़ना बुरी बात नहीं है, मैं बोलूँगी बेशक फोड़िए, बम फोड़ना, फटाके फोड़ना, पर एक हर चीज़ एक लिमिट में। होता क्या है, हम उस चीज़ का तो उपयोग कर लेते हैं, फटाके हम फोड़ लेते हैं, पर बाद में क्या होता है उसका असर कहीं ना कहीं हर बंदे के स्किन पे होता ही है। फटाके में जो ग्लू होता है उसमें जो तत्व होते हैं वो बहुत ज़्यादा हाइपर होते हैं, और जब वो आपके स्किन पे आते हैं, इनकेस वो आपकी आंख में चला गया तो एक इशू बन जाता है। उसके बाद आपका स्किन पे आ गया तो कहीं ना कहीं स्किन में जलन जैसा इरिटेटिंग करता है, हमको खुद फीलिंग बेटर नहीं आता है। तो उस चीज़ के लिए आपको प्रिकॉशंस लेने चाहिए। बहुत अच्छी सॉफ्ट क्रीम पहले ही अप्लाई करना शुरू कर दीजिए। मैं तो बोलूँगी ये जो सीज़न होता है दिवाली का, ये ड्राई सीज़न होता है, यानी हमारा स्किन पूरा ड्राई हो जाता है। उसकी वजह से मैं चाहूँगी कि आप प्रिकॉशंस पहले 8 दिन पहले से शुरू कर दें। मैं मानती हूँ, मैं खुद एक हाउस वाइफ हूँ। होता क्या है, हम घर की सफाइयाँ करते हैं, क्लीनिंग करते हैं, डस्टिंग करते हैं, वॉश करते हैं घर को, तो हमारा स्किन और ज़्यादा ड्राई हो जाता है। तो उसकी वजह से अगर आप लोग 8 दिन पहले, हाँ कीजिए क्लीनिंग व डस्टिंग कीजिए, पर आप उसके साथ साथ आप लोग थोड़ा सा निविया क्रीम, जो कि बहुत सॉफ्ट होता है, ब्लू निविया होता है, वो ब्लू निविया आप रोज़ 2 टाइम, मॉर्निंग इवनिंग, रात को सोते समय हो सके तो 3 टाइम अप्लाई कर सकते हैं।
बिल्कुल मेघा जी, ऐसा भी देखने में आया है कि शहर के अधिकतर जो सलून होते हैं उनमें कॉस्मेटिक जो प्रोडक्ट होते हैं उनका काफ़ी यूज़ किया जाता है, क्या वे हार्मफुल नहीं होते?
नहीं सर, हार्मफुल नहीं होते हैं। बेहतर है आप वो चीज़ें चुनने के ऊपर है आपकी, आप कौन सी चीज़ को चुन रहे हैं, आप जिस ब्रांड को चुन रहे हैं वो एक सही होना चाहिए, उसकी जानकारी आपके पास परफेक्ट होनी चाहिए, तो वो चीज़ हानिकारक नहीं है।
तो बिल्कुल आप थे मेघा कपूर, जिन्होंने बखूबी और बेबाकी के साथ बात करते हुए इन तमाम पहलुओं पर रोशनी डाला और इनका ये मानना है कि सजना है संवरना है तो सलून में आना ज़रूरी है। और ऐसे ऐसे महिलाओं के इन्होंने मेकअप किए हैं कि जो महिला खुद को पहचान नहीं सकती। कहने का तात्पर्य है कि उनके सुंदरता में चार चांद लग चुके हैं, निखार आ चुका है और हर महिला सजना संवरना चाहती है और इसके लिए शहर की मेघा कपूर पूरी तरह से तैयार है। नागपुर के इस सलून से कैमरा पर्सन मोनू खान के साथ संजय मीरे, INBCN news, Nagpur.